के तरफ है, इंडिया अलायंस के तरफ है, तब यह सिनेरियो दिखाई पड़ रहा है। जब ही Nitish Kumar उधर जाएंगे तो जो पुराना जो सिनेरियो था, पुराना जो आपको पिक्चर है 40 में से 39 वही होता हुआ दिखाई पड़ेगा। तो यह भाजपा के चाणक्य, भाजपा के जो थिंक टैंक है उनको, उनके दिमाग में है। तो यह इसी में ये लोग ऑपरेशन करने में फिराक में। राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह जो जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, अब तो नहीं रहे, तो वो बहुत बड़ा रुकावट थे, क्योंकि पार्लियामेंट में भी अभी जो समाप्त, समाप्त हुआ पार्लियामेंट, उसमें किस तरह से उन्होंने भाजपा के चाणक्य अमित शाह को किस तरह से किस अंदाज में वो जो कहा था वह एकदम सर्वविदित है, पब्लिक डोमेन में है। तो वो एक बात कहा जा रहा था कि इनके रहते सफल नहीं होगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar अब एक नई जिम्मेदारी के साथ जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष बन गए हैं और उनका जदयू का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के साथ ही Bihar की सियासत में कयासबाजियों का दौर भी शुरू हो गया है कि क्या Nitish Kumar फिर से एनडीए में शामिल होंगे, क्या वे अपने पुराने साथी भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान कुछ नया गुल खिलाएंगे। अगर ऐसा होता है तो इससे Bihar की सियासत और देश की सियासत पर क्या असर पड़ता है, इन तमाम मुद्दों पे बात करने के लिए हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार रवि उपाध्याय हैं। हम उनसे जानते हैं कि ये जो Nitish Kumar को लेकर के कयासबाजियां लगाई जा रही हैं कि वे एनडीए में जा सकते हैं, मान लीजिए अगर चले गए तो क्या होगा?
देखिए, निश्चित रूप से Nitish Kumar को अपने पाले में करने के लिए जो भारतीय जनता पार्टी के जो चाणक्य कहे जाते हैं उनकी ओर से तमाम तरह का, का पैंतराबाजी कह लीजिए, वो सब कुछ हो रहा है। और ये हो कैसे रहा है इस पर हम एक लाइन में स्पष्ट करना चाहेंगे। देखिए, जो सी वोटर का सर्वे आया अभी हार्डली लगता है कि चार पाँच दिन पहले, तो वो सी वोटर के सर्वे में क्या है, एनडीए जो है सो 16 से 18 Bihar में, और इंडिया जो है सो 21 से 23, उसी तरह से एनडीए को 39% वोट है, उसी तरह से इंडिया को 43।
बिल्कुल जी, ठीक, वोट
तो यह जो है तो वह Nitish Kumar अभी जब इधर हैं तब इंडिया के तरफ है, इंडिया अलायंस के तरफ है, तब यह सिनेरियो दिखाई पड़ रहा है।
जी,
जब ही Nitish Kumar उधर जाएंगे तो जो पुराना जो सिनेरियो था, पुराना जो आपको पिक्चर है 40 में से 39 वही होता हुआ दिखाई पड़ेगा। तो यह भाजपा के चाणक्य, भाजपा के जो थिंक टैंक है उनको, उनके दिमाग में है। तो यह इसी में ये लोग ऑपरेशन करने में फिराक में है कि इसका ऑपरेशन हम करें। और Nitish Kumar, सबसे बड़ी बात और समझने वाली है कि Nitish Kumar आईएनडीआईए के सूत्रधार हैं और patna में पहली बैठक हुई थी, यह किसी से छिपा हुआ नहीं है, छिपी हुई बात भी नहीं है।
बिल्कुल,
तो यह जब ही Nitish Kumar उधर जाएंगे, एनडीए की ओर। सारा समीकरण अब जब कहने के लिए भी रहेगा ना भाई कि देखिए कि जब सूत्रधार ही इधर चले आए तो बचा क्या उनके पास। और यही नहीं, देखिए ये बहुत साइलेंट ऑपरेशन हो रहा है। ये साइलेंट ऑपरेशन यहीं पर नहीं हो रहा है, वेस्ट बंगाल में भी हो रहा है। वेस्ट बंगाल में कैसे हो रहा है इसको भी हम एक मिनट आपसे लेंगे और बताएंगे। वेस्ट बंगाल में लोकसभा का बयालीस सीट है, जैसे bihar में चालीस है वहां बयालीस है। बयालीस में से अठारह सीट भारतीय जनता पार्टी के पाले में है। और अभी जो तत्काल जो भी वहां पे दिखाई पड़ रहा है, सात आठ सीट भारतीय जनता पार्टी किसी भी परिस्थिति होगी वहां जीतेगी। तो अभी उसको बहुत बड़ा झटका वहां पे वेस्ट बंगाल से लगने जा रहा है। तो वहां पर भी भारतीय जनता पार्टी ऑपरेशन करने के चक्कर में है, फिराक में है, लगी हुई है, ऑपरेशन कर भी रही है। तो वो उसको चाहिए कि ममता बनर्जी उसको स्पेस दे, वहां जो पर्दे के पीछे से स्पेस देने की बात होती है, तो पर्दे के पीछे से स्पेस दें सो that कि और अट्ठारह सीट माने आठ सीट और आ जाए तो वो उसका जो पुराना इक्वेशन है अठारह उन्नीस वो अपने उसी हिसाब पे वहां पे चले आए। तो वहां पर अब बोलिएगा कि टीएमसी क्यों देगी, तो टीएमसी के उनके अभी तृणमूल कांग्रेस किसके पाले में है, वो है अभिषेक बनर्जी, उनके भतीजे, वही टीएमसी के सब करता धरता हैं, वही ममता बनर्जी के चाणक्य भी हैं। तो यह बात समझने वाली, तो उन पर जो है सो ईडी की तलवार लटकी हुई है। अब आप चलिए उसी तरह से चलिए दिल्ली चलिए, अरविंद केजरीवाल, उनके दो मंत्री ऑलरेडी अंदर में हैं, एक एमपी उनके संजय सिंह अंदर में हैं, खुद स्वयं जो है सो अरविंद केजरीवाल पर ईडी की तलवार लटकी हुई है। अभी वह छुट्टी में है, कुछ योगा अभ्यास के लिए, हाँ विपासना के लिए गए हैं, तो वो कुछ बचते हुए नजर आ रहे हैं, कितना दिन बचेंगे, तो वह उन पर भी, वहां पर भी स्पेस मांगा जा रहा है, वहीं पर नहीं, वहां देखिए अरविंद केजरीवाल का कहने का मतलब है कि दिल्ली, पंजाब, हरियाणा और कुछ पार्ट राजस्थान का वो इलाका है वो जिसमें कम से कम कमोबेश चालीस सीट आती है, तो वहां पर भी स्पेस मांगा जा रहा है, वह भी पर्दे के पीछे से खेल हो रहा है। इसी तरह से bihar में भी आप देखिएगा, bihar में भी देखिए ईडी की जो तलवार लटक रही है, यहाँ पर भी तेजस्वी प्रसाद यादव और को, तो यह क्या क्या हो रहा है, ये सब स्पेस की ही कवायद है और इसी स्पेस पर यह लगा हुआ है और तमाम तरह आप देखिएगा इसी तरह पर आपको दिखाई पड़ता हुआ नजर आ रहा है।
तो जिससे हम Nitish Kumar के ऊपर केंद्रित थे, अगर हम याद करें तो जब अगस्त 2022 में Nitish Kumar एनडीए से अलग होकर के महागठबंधन में आए थे, तो उसके बाद Nitish Kumar ने एक बड़ी बात कही थी कि अगर हम bihar, झारखंड, पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों में भारतीय जनता पार्टी के रथ को रोकने में सफल हो गए तो वर्ष 2024 में हमारी जो विपक्ष है उसकी सरकार बन जाएगी। उन्होंने उसी कवायद के बाद विपक्ष के करीब 11 बड़े नेताओं से मुलाकात की थी उस दौरान। फिर एक साल के बाद इंडिया गठबंधन जो आईएनडीआईए है इसका गठन हुआ है। अब इन सब के बीच जिस ऑपरेशन कमल की ओर आपने संभावना जताई है, तो क्या उस ऑपरेशन कमल के लिए Nitish Kumar का पार्टी का अध्यक्ष पद संभालने का जो अभी मौजूदा निर्णय है, यह कुछ कुछ उसी दिशा में संकेत है?
देखिए, जो सोर्सेज के हवाले से या जो बात छन करके आ रही है राजनीतिक गलियारों में, यही बात कहा भी जा रहा है, क्योंकि देखिए राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह जो जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, अब तो नहीं रहे, तो वो बहुत बड़ा रुकावट थे, क्योंकि पार्लियामेंट में भी अभी जो समाप्त समाप्त हुआ पार्लियामेंट, उसमें किस तरह से उन्होंने भाजपा के चाणक्य अमित शाह को किस तरह से किस अंदाज में वो जो कहा था वह एकदम सर्वविदित है, पब्लिक डोमेन में है। तो वो एक बात कहा जा रहा था कि इनके रहते सफल नहीं होगा, तो यह अब तो एकदम क्लियरिटी के साथ दिखाई पड़ रहा है क्या हो रहा है। तो यह अब कितने दिन तक यहाँ रहता है, कैसने दिन तक बना रहता है, यह देखने वाली बात होगी। लेकिन पॉलिटिकल जो क्षेत्र है, जो राजनीतिक पंडितों पंडित के जानकार लोग हैं, जो राजनीतिक गलियारे में यही चर्चा बन रही हुई है कि अब देखने वाली बात होगी कि कब जो है सो इधर भी ये ऑपरेशन साइलेंट, जो ऑपरेशन लोटस की बात होती है, ऑपरेशन लोटस कैसे और कब होता है।
ऑपरेशन लोटस कैसे और कब होता है, और अगर यह होता है तो इससे bihar की राजनीति, देश की राजनीति, जिन वोट बैंक और वोट प्रतिशत और सीट शेयरिंग की बात अभी हमारे साथ रवि उपाध्याय बता रहे थे, तो इससे कैसे असर पड़ेगा आप ये समझे। और इतना ही नहीं, आगे आने वाले दिनों में जो इन्होंने संकेत दिया है, जो इन्होंने सूत्रों के हवाले से बताया है कि Nitish Kumar कोई बड़ा निर्णय पलटने को लेकर ले सकते हैं, तो Nitish Kumar आगे आने वाले समय में जब पलटेंगे, अगर ऐसा होता है तो देश की सियासत किस दिशा में जाएगी और इससे bihar और देश में किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी और विपक्ष के लिए अलग-अलग राजनीतिक मायने रखते हैं। हम आपको एक बार फिर से तमाम अपडेट्स बताएंगे। आप हमारे साथ बने रहें News4Nation पे।